नमस्कार दोस्तों, इजी electric gyan YouTube channel में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों आज हम सिंगल फेज स्टार्टर को आज रिपेयर करेंगे, जो कि इसमें प्रॉब्लम है, ग्रीन से स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्टर ऑन हो जा रहा है, वोल्टेज भी यहाँ पर सही है। देख रहे हैं यहाँ स्टेबलाइजर का इनपुट सप्लाई है और यहाँ नीचे आउटपुट सप्लाई है, 220 वोल्ट के आसपास में सप्लाई है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ है कि ग्रीन स्विच ले जब स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट तो हो जाता है, लेकिन स्टार्टर ऑफ नहीं होता है। यहाँ ग्रीन वाला से स्टार्टर ऑन करते हैं, ऑन हो जाता है, रेड वाला से ऑफ नहीं होता है। उसके लिए एमसीबी गिराना पड़ता है। एमसीबी गिराने के बाद में भी जो कंडक्टर है कुछ समय बाद छोड़ता है। स्टार्टर ऑन है, पानी भी सही दे रहा है, फिर भी क्या है कि स्टार्टर ऑफ नहीं हो रहा है। देख रहे हैं कितना भी बार आप प्रेस करें तो स्टार्टर ऑफ नहीं होता है, यहाँ एमसीबी से ऑफ करना पड़ता है। तो आज के वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे इस तरह का प्रॉब्लम आपका भी स्टार्टर में हो गया है तो आपको स्टार्टर को कहीं ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे इस वीडियो के माध्यम से अपना स्टार्टर रिपेयर कर सकते हैं। इसमें अलग से कुछ डालना नहीं है, कुछ लगाना नहीं है। आपके पास यदि समय है तो मात्र पाँच मिनट में इस स्टार्टर को आप रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को जानकारी देंगे कि कहाँ से प्रॉब्लम होता है, कैसे ठीक होगा। तो इसमें वोल्टेज भी सही है, हर चीज़ सही है, लेकिन स्टार्टर ऑफ क्यों नहीं हो रहा है? ऑन तो हो जाता है, ऑफ क्यों नहीं हो रहा है? तो सबसे पहले करना क्या है कि स्टार्टर का जो मेन सप्लाई है, जो मेन सप्लाई न्यूट्रल और जो फेज आता है, इसमें मेन सप्लाई निकाल देना है। यदि आपका स्टार्टर का जो सबमर्सिबल का वायर छोटा पड़ रहा है तो आप वायर भी निकाल सकते हैं। इसमें जितने सारे वायर हैं तो सारा वायर निकाल सकते हैं। तो मेरे पास तो स्टार्टर और जो मेन जो सप्लाई आया हुआ है न्यूट्रल फेज, वायर छोटा है, इसलिए इसमें क्या करेंगे कि सारे वायर को निकाल रहे हैं। उसके बाद में हम नीचे ज़मीन पर रखेंगे आराम से। इसमें मात्र दो चीज़ से प्रॉब्लम हो सकता है, तो उसके लिए आपको डीसी टेस्टर रखना है इस तरह का, दस पंद्रह रुपये के आसपास में मार्केट में कहीं मिल जाएगा। रेड वाला जो स्विच है दोनों पॉइंट पर रखकर स्विच को दाब कर देख लेंगे, ये जो टेस्टर है ऑफ हो रहा है कि नहीं हो रहा है, बंद हो रहा है कि नहीं हो रहा है। देख रहे हैं चालू बंद हो रहा है। जिस तरह से हम रेड स्विच दाब रहे हैं तो ये चालू बंद हो रहा है। कभी-कभी होता क्या है कि रेड स्विच का जो पत्ती होता है डायरेक्ट सटा ही रह जाता है, तो उसकी वजह से भी प्रॉब्लम हो सकता है। दूसरा चीज़ है कि ये जो कंडक्टर आप देख रहे हैं, ये कंडक्टर से प्रॉब्लम होगा। पहला रेड वाला जो ऑफ वाला स्विच है उससे, और दूसरा एक कंडक्टर से। तो कंडक्टर खोलने के लिए नीचे बॉडी में कोई कोई में चार स्क्रू रहता है, कोई में दो स्क्रू, कोई में तीन स्क्रू कसा रहता है। तो इसमें दो स्क्रू कसा हुआ है, तो चलिए दोनों स्क्रू को हम खोल लेते हैं।
खोलने के बाद में हम इस कंटेक्टर को पलटेंगे तो नीचे में भी चार स्क्रू कसा हुआ है, तो चारों स्क्रू को हम खोल लेंगे। तो चलिए चारों स्क्रू को हम खोल देते हैं, आराम से प्लेट को हटा लेंगे। उसके बाद में ई कोर को आराम से हटाना है, ध्यान देना है जिस तरह से खोल रहे हैं उसी तरह से इसको पैक करना है। उसके बाद में इस कॉयल को हटाएंगे। इसमें दो स्प्रिंग दिया हुआ है दोनों साइड में, और दोनों साइड में स्प्रिंग है। और उसके बाद में जो ई कोर सट रहा है, जहाँ पर ई कोर सट रहा है, देख रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर कुछ लसा टाइप का जमा हुआ है, यानी कि धूल गर्दा जो होता है यहाँ पर सटा हुआ है। तो इसको क्या करेंगे, दोनों साइड को साफ कर लेंगे हम अच्छी तरह से। यदि आपके पास श्रेष पत्ता है तो श्रेष पत्ता से साफ कर लेना, या इसी तरह से श्रेष पत्ता नहीं है तो पेचकस के मदद से जो इसका ए, नोक है उससे आप साफ़ कर लेंगे। और ई कोर को भी इसी तरह से साफ़ कर लेंगे, जो पॉइंट सट रहा है ई कोर का उसको, और नीचे वाला को साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद में कपड़े से भी अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। आपके पास यदि पेट्रोल है तो पेट्रोल से भी साफ़ कर सकते हैं। उसके बाद में क्या करना है कि जो स्प्रिंग देख रहे हैं, स्प्रिंग थोड़ा सा लूज हो जाता है, कोई कोई स्प्रिंग में जंग लग जाता है तो स्प्रिंग चेंज करना पड़ता है, लेकिन इसमें जंग नहीं लगा हुआ, स्प्रिंग बिल्कुल सही है। तो दोनों साइड में घाट दिया हुआ है, तो दोनों साइड में घाट जो है स्प्रिंग को पहले बैठा लेंगे। उसके बाद में कॉयल में भी घाट दिया हुआ है, तो कॉयल का जो घाट है स्प्रिंग में इस तरह से बैठा लेना है। बैठाने के बाद में कॉयल को हम क्या करेंगे कि आराम से इस तरह से बैठा लेंगे। चलिए बैठ गया। उसके बाद में जो ई कोर है ऊपर से हटाए थे, जिस तरह से हटाए थे उसी तरह से ई कोर को बैठा लेंगे। उसके बाद में नीचे का जो प्लेट है, प्लेट को इस तरह से घाट में देख लेंगे, चारों घाट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। चारों घाट में इस स्क्रू को कस देना है। चलिए स्क्रू को हम कस लेते हैं। तब तक दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना। और लास्ट में वीडियो देखने के बाद में यदि मेरा वीडियो अच्छा लगे, आप लोगों को पसंद आए, तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। तो चलिए यहाँ कंटेक्टर का नीचे वाला जो प्लेट है उसको कस दिए हैं। उसके बाद में इस कंटेक्टर से दो स्क्रू खोले थे बॉडी में जो कसा हुआ था, तो दोनों स्क्रू को हम क्या करेंगे कि कस देंगे, अच्छी तरह से कस लेना है, टाइट कस देना है, ढीला नहीं छोड़ना है। ढीला यदि आप स्क्रू को भी ढीला छोड़ देते हैं तो क्या होता है कि इसमें से थोड़ा सा हल्का आवाज़ आने लगता है। तो स्क्रू को अच्छी तरह से टाइट कस देना है। टाइट टाइट कसने के बाद में जो वायर सबमर्सिबल का जिस तरह से हम खोले थे, रेड येलो ब्लू, तो उसी तरह से इसको कस देना है। उसके बाद में जो मेन सप्लाई है न्यूट्रल और फेज जो सप्लायर से आया हुआ है, जो आपके पास यदि स्टेबलाइजर है ठीक है, कोई कोई में क्या होता है कि बिना स्टेबलाइजर से डायरेक्ट सप्लाई दिया जाता है। तो यहाँ पर वोल्टेज का प्रॉब्लम है, इसलिए यहाँ पर स्टेबलाइजर दिया हुआ है। तो स्टेबलाइजर से मेन जो वायर है न्यूट्रल फेज, दोनों वायर को अच्छी तरह से कस देना है। कसने के बाद में देख रहे हैं यहाँ से स्विच, जो ग्रीन स्विच है, ग्रीन स्विच ले हम ऑन किए हैं तो यहाँ पर एम्पियर भी बता रहा है और इंडिकेटर भी जल रहा है। और यहाँ से ऑफ करते हैं तो यहाँ से आराम से ऑफ हो जाता है। देख रहे हैं यहाँ पर ऑफ हो गया, यहाँ से चालू कर रहे हैं, चालू हो गया। अब यहाँ रेड वाला स्विच ले ऑफ कर रहे हैं तो देख रहे हैं यहाँ से ऑफ हो गया। तो दोस्तों अभी वीडियो में अभी कुछ बाकी रह गया है, इसलिए कि आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो दोस्तों आपको करना क्या होगा कि मेन सप्लाई जो है, मेन सप्लाई को उतार देना है, काट देना है। काटने के बाद में हम क्या करेंगे कि इसमें जितने सारे वायर कसा हुआ है, जहाँ जहाँ वायर कसा हुआ है, एस टी पर कसा हुआ, एस टी का जितने सारे स्क्रू है, सारे स्क्रू को अच्छी तरह से टाइट कस देना है। उसके बाद में कंटेक्टर पर जो भी स्क्रू कसा हुआ है, स्क्रू को टाइट कस देना है। इसलिए कि आप स्क्रू को ढीला छोड़ते हैं तो क्या होता है कि वायर गर्म होने लगता है। कंटेक्टर पर का वायर जो है ढीला छोड़ते हैं तो कंटेक्टर का वायर गर्म होने लगेगा और कंटेक्टर जल जाएगा। इसलिए कि इसमें जितने सारे स्क्रू है, सारे स्क्रू को टाइट टाइट कस देना है। तो दोस्तों आज का वीडियो मेरा आप लोगों को कैसा लगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। और अभी तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़ी कोई भी जानकारी लेना है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक चलते हैं दोस्तों, जय हिंद।